बालविया जी, अर्जुन सिंग बामनिया जी, रमेश पांदिया जी, स्टेज में कॉंग्रेस पार्टी के सीडियर नेता, भाई और वेनो, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का इस पवित्र भूमी पे बहुत-बहुत स्वागत, चोड़ तो नहीं लगी आपको. शुरू करने से पहले, जो यहां आदिवासियों ने, अंग्रेसों की लड़ाई में, हिंदुस्तान को बनाने के लिए जो काम किया, जो कुर्बानी दी, उसके लिए मैं आप सब को दिल से, आदिवासी समाज को दिल से धन्यवाद करता हूं. आज आदिवासी दिवस भी है, और इसके लिए मैं आपको पधाई देता हूं. जब मैं छोटा था, छे साथ साल का था, तो मेरी दादी इंद्रा जी ने मुझे एक किताब दी थी. किताब का नाम तेंदू एक आदिवासी बच्चा ये नाम था. और वो एक आदिवासी बच्चे के जिंदगी के बारे में किताब थी. वो जंगल में कैसे जीता था, तीर कबान से मच्ची मारता था, उसके माता पिता उसका परिवार किस प्रकार से जीता था, उस किताब में लिखा था.